करते हैं अपने चैनल में आप सभी का सवगत और करते हैं ब्लोग आज का यहां से स्टार्ट जैसे कि पिछले ब्लोग में आपने देखाई होगा कि हम पोजगे थे गवालियर तो भई अभी हो चुके सुबह और अभी पोचे हैं भई हम मतुरा से सब पहले है और यहां पर रुके हैं चाइवाई पिएंगे बस अभी जर्ष्ट उठा हूँ मैं तो अजय भई चला रहा था गाड़ी और करेंगे देशी दातून साब करेंगे अपने दात इसी से मंजन परस्त है पर देशी दातून करने में मजा कौछ उठार बही तो लगए यहां पर गारी अपनी तो देख सकते हो यह अपने गारी यहां लगा ली और यहां पे पिएंगे बढ़िच्छाएं मंकी देख सकते भई भाई लेकर आया हिदर पाल रखे भाई, देख सकते भाई, दो गंकी है, भाई गुलाटी मार रहा देखो, आओ भाई से मिलकी आओ आओ, आद मिलाएगा, अपने चाए और निकल आया थे, अपने सपर पे वापस, और भाई देशी दातुन करने में मज़ा ही कुछ और आता है, जो मैंने दातुन किया था, दास्ताप किये थे, वो था भाई लीम का दातुन, जो नीम आता है ना नीम, फूसी का दातुन था, तो मज़ा आगे, आज दातुन करने में मज़ान परस्तों रोजी करते है यार करते दातुन मिलता नहीं है बैई, तो फाइन वी अभी पहुचे है मधूरा, और कर रहे है मधूरा सीटी से, अब मत alltid का मातुरा सीटी को बार कर रहे है, तो ट्राफिक बहुत ज्याददा है यार क्योंकि अभी मतुरा सीटी है ना यहां इसलिए भई बाइपास भी बहुत ज़्यादा अमलब ट्राफिक है बाइक वाले तो भई क्या है बोले कभी उस साइड में कभी इस साइड वाली पट्टी पे बड़ी गारी वाला परेशान हो जाता है यार क्योंकि भई यह बड़ी गारी है ना जब यहां से रांग साइड से निकल के जाते भई तो यह वाली जगों पे दिखता नहीं है तो यहां तक छोटी गारी पे नहीं दिखती भई जितना साइड ग्लास पे ध्यान रखा उतना और कुछ साइड ग्लास में दिखता है और बड़ी गाड़ी के नजदिक से और पास से यहां से नहीं निकाले यार आगे से थोड़ा सा दूरी बना के रखे तो अच्छा है तो बड़ी रुके है यहां होटल पे खाना खाएंगे भई भूक लगरी क्योंकि रात में भी हमने खाना खाया नहीं और रात बर चल रहे थे और फिर सुबह सुबह नीद आ रही थी तीन एक बज़े तो गाड़ी अपने साइड में करके भई सो भी गए थे हम तो अभी फिलाल में पोचे है पलवल, पलवल से थोड़ा सा पेले है जो है कि दिल्ली से थोड़ा सा पेले मतलब दिल्ली यहां से बचा होगा 40 किलोमेटर सम्थिंग दिल्ली बचा है तो फाइनली दोस्तों आ चुक है होटल में और लग चुका भई अपना खाना तो निकल पड़े हैं अपने समर पर वापस भई क्योंकि डिजल डलवाना है अपनी गारी का जो है डिजल एंडिंग पर है देख सकते हो यह रहा भई डिजल एंडिंग पर है और घर से निकले थे तब ही फूल करवाये थे टंकी तो अब गारी किलोमेटर चल चुकी है 965 किलोमेटर फूल टंकी करवाई थी वहाँ से हो चुका है अपनी गारी का डिजल भी डलवा लिया भई यह रहा बिल तो लगाते हैं डककन डिजल टंकी का तो निकलते हैं भई तो भई आगे है पलवल यह आगया है भई एक्सप्रेस वे हाईवे जो दिल्ली की चारो और बना हुआ है वही रोड है भई एक्सप्रेस वे तो इसी पे चड़ना है आमें यह जो नीचे रोड जा रहा इस रोड से आये हम गोम करके वापस और यह सीधा दिल्ली सिटी के और चले जाएगा भई आगे टोइल टेक्स 500 मिटर पे और भई इस रोड पे आपको खुल के जितनी स्पिट चलाना तनी चला सकते हो क्योंकि एक्सप्रेस वे हाईवे है भई यह इसलिए भई जितनी भी स्पिट से आप चलाना चाहो चला सकते है इस रोड पे कोई रोक टोक नहीं है और रोड भी भई मस्त बना हुआ है और आगे आ चुका है टोइल टेक्स भई गड़ी लगा रखी उपर लेकिन बंद अभी तो साड़े पांच बजा रखी गड़ी देख सकते हैं उपर अचै कर टो नहीं है इस तर्ण एक्सप्रेस में जब से चड़े है तब से चलिए और चल चुके हैं अभी तक एक डेड़ सो या एक सो साथ किलोमेटर इस रोड पर चल चुके हैं और यहां से 5-6 किलोमेटर और चलना है आगे एक रूई करके एक शहर आएगा तो वहां से इस रोड को चौनना है तो फिलान में भी पहुचे है टॉल्टेक्स पर और यह रहा भई दूसरा वाला टॉल्ट एक सा आच चुका है इस एक सिस्टम मसता लगा रखे बही देखो आगे स्क्रीन लगी हुई तो भाई छोड़ेंगे इस रोड को यहां से और देखके टर्न लेते हैं भाई उस साइड में आच चुका वही अपना टर्न तो देख सकते हैं आगे लिखा है पाने पात लेप्ट में तो लेप्ट में टर्न लेना है वही अपने को चलना है पाने पात किया है अच कही है रहफल Łई up ले पाहिए बगला है किया पात एल बाद पात अंच अंच सुब तो बहुत चुके है पाने पत बस यहां से पाच किलमेटर और चलना है पानी पत पहुच के अब खाली होगी अपनी गारी पानी पत देखते हैं आज संडे का दिने तो होती की नहीं होती अपनी गारी खाली देखते हैं पोच के और पाल्टी वाले को फोन भी किया था मैंने लेकिन पार्टी वाले का नंबर अभी भई सुविदा बारा है तो रुके हैं यहाँ पे पेशा पानी अपना कर लेते हैं भई उसके बाद में पाच किलोमेटर बच्चा है वहाँ पे भई जोगों नहीं मिनें की तो इसलिए पेशा पानी के लिए रुकेते हैं यहाँ तो बस सब निकलते हैं यहाँ से और अपना एट्रेस दूड़ना पड़ेगा यार क्योंकि फोन नहीं लग रहा पार्टी वाले को अगर पार्टी वाले को फोन लग जाता भई तो अच्छा हो जाता यार रहें डूड़ने में तो चलो फिलाल में निकलते हैं यहां से देखते हैं क्या होता है तो फाइनली दोस्तों बहुत चुके हैं पानी पर और भी खड़े थे यहाँ पे तो कुछ लिया है मैंने यह खाने के लिए चुकि भई अभी बढ़ा भू आज खाली ने होगी क्योंकि भई आज चुटी का दिन है तो कली अपनी गारी खाली होगी है तो देख सकते हैं यहां खड़ी करिए अपनी गारी तो वो रही अपनी गारी उदर लगा ली है और काफी ट्राफिक है भई देख सकते हैं यहां ब्रीज का काम चालू है सुबहें लेने के लिए आएंगे तो सुबहें खाली होगी अपनी काड़ी तो चलते हैं काड़ी में तो बहुत ही जादा ट्राफिक है देखके जाना पड़ेगा और साइड में निकलने की सोचना हो भई पर ट्राफिक देख तकते हो कितना बेंकर लगता है यहां से दोड़ लगाना पड़ेगा तब ही पारं हो पाएंगे यार बस और लगा लेके दोड़ पहरें तो कि तो भूझ ज्याधा ट्राफिक है रोड़ पार क्रमें कमसे कम 12 मिनिट लग गए यार तो बहुत ही ज़ादा ट्राफिक है आ गए ही काड़ी में तो आ चुके है डाबे पे अपनी गाड़ी लगा ली भैई और लगनी भूब तो खाएंगे खाना और गाड़ी अपनी खाली होगी तो यहां कर ली अपनी गाड़ी पार्क देख सकते हो यह रही अपनी गाड़ी और यह रहा भैई इधर में रोड जीटी रोड और वहां आगे लिखा है देख सकते पानी पास सिधा सेवक और शामली रोड आगे राइट में ऐसा कुछ तो यह रहा भई डाबा रसोई डाबा है यहां पे खाएंगे खाना तो लगी है चोटी गार्या भी और अपनी गारी बड़ी गारी तो सिर्फ लगरी भूप लगरी बहुत तो फाइनली दोस्तों लव चुका है अपना खाना और आज बुलाया हमने खाने में मटर पनीर तो देख सकते हैं मटर पनीर बुलाया है इधर प्याज है रोटी है तो अजय भाई खाई खाना करे इस्टार्ट मोबाईल में लगे हैं यार हो गया भई खाना अपना और खाना था बढ़िया और मस्त लगा भई खाना तो बस अभी खाना खाके आए और भई हम खाना खा रहे थे और यह वाली गारी देख सकते हो डिवाइडर चड़ गई है तो अभी उस्ताद के पास जाएंगे पता नहीं मैं अभी जश्ट आया ह होगा भई तो ड्राइवर भाई भी नहीं है यहां पे और भई यह डिवाइडर आगया इसलिए क्योंकि उदर जो है पीछे रोड पुरा प्लेन है और आगे आके डिवाइडर आगया रोड ही खतम हो गया तो इसलिए गारी भाई के चड़ गई देख सकते हो यहां पे डि तो देख सकते भई यहां लगा ली अपनी गारी यह रहा डाबा मैंने पेले भी बताया था आपको तो यह रसोई डाबा है तो यहां कर ली भई अपनी गारी पार्क अब सोएंगे भई यहीं पे